हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है चित्र लेखन। कोई भी चित्र आपको दे दिया जाएगा पेपर में और आपको उसमें क्या-क्या दिख रहा है, आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो वो लाइनों के माध्यम से आपको लिखना है। या तो तीन लाइन हो या पांच लाइन हो। बहुत छोटा क्वेश्चन है, लेकिन आंसर अगर हमने सही लिखा तो मार्क्स बहुत अच्छे मिलते हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। चित्र लेखन का अर्थ क्या होता है? किसी प्रसिद्ध घटना या कहानी से संबंधित चित्रों को देखकर उससे जुड़ी घटना को अपने शब्दों में लिखना। इसमें सबसे पहले स्मरण शक्ति से दिए गए चित्रों को जांचा या परखा जाता है। मैंने आपको बोला आपकी ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन पावर बहुत अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद कल्पनाशीलता से उनका वर्णन किया जाता है। जैसे आपको कोई स्टेशन का चित्र दे दिया, अब उसमें आपको एक ट्रेन दिख रही है, एक बच्चा दिख रहा है, उस खिड़की में से माँ बाप जाते हुए दिख रहे हैं, खिड़की में बैठे हुए मम्मी पापा दिख रहे हैं, या कोई लड़की पुस्तक पढ़ रही है, तो वो सब ऑब्जर्व करके आप लाइनों के माध्यम से उसको लिखेंगे। ठीक है, अब चित्र लेखन को लिखते समय क्या बातें ध्यान रखनी चाहिए? चित्र लेखन करते समय ध्यान देने योग्य बातें। पहला है, चित्र को ध्यानपूर्वक जांच व परख लें। पहले ढांचा व प्रारूप तैयार कर लेना चाहिए कि हमें इसमें क्या-क्या दिख रहा है और हमें क्या-क्या लाइन लिखनी है, वो पहले मन में ही बना लें। ठीक है, विचारों को क्रमबद्ध, यानी जो भी हमारे मन में विचार हैं उस चित्र को देखकर, तो उसे पूरा अच्छे ढंग से प्रस्तुत करना चाहिए। वाक्य छोटे और विषय अनुकूल, विषय से संबंधित यानी टॉपिक से संबंधित होने चाहिए, साथ में छोटी लाइनें होनी चाहिए। डिटेल हमें बहुत नहीं लिखनी होती है, पॉइंट वाइज लिखना होता है। भाषा सरल, स्पष्ट, सटीक और रोचक होनी चाहिए। अनावश्यक वर्णन यानी बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहिए। आप अखबारों में चित्र देखते हैं, वह किसी प्रसंग से जुड़ा होता है, उसके बारे में बताया गया होता है, आपको भी चित्र देखकर उसके बारे में बताना होता है। चित्र को अच्छी तरह से देखकर समझना चाहिए कि वह किसके बारे में है, उससे क्या जानकारी मिलती है, उसका क्या महत्व है। चित्र में स्थित एक ही भाव या विचार को आगे बढ़ाना चाहिए, यानी जो टॉपिक है उसे संबंधित हमें लिखना है। चित्र का केंद्रीय भाव प्रारंभ या अंत में अवश्य लिखना चाहिए कि इसमें क्या दिख रहा है और क्या भाव है, या तो स्टार्टिंग में दिखा दो या एंड में दिखा दो, मतलब लिख दो। तो इस तरह से चित्र लेखन के करते हुए हमें क्या-क्या बातें ध्यान रखनी चाहिए। जैसे आपके सामने एक उदाहरण है, चित्र लेखन का कुछ उदाहरण है। फर्स्ट है हमारा एक चित्र जिसमें एक आ, मुनि बैठे हुए हैं, यज्ञ कर रहे हैं, दूसरा मुनि भी है वो हवन कर रहे हैं। ठीक है, शेर बैठा है, फूल पत्तियां हैं, पेड़ है, झोपड़ी है, केले का पेड़ है, हिरण घूम रहा है, पक्षी है, बादल है, इस तरह से हमें ऑब्जर्वेशन हमें हो गया। अब हम इसमें लिखेंगे चित्र में वन में स्थित एक आश्रम है, दिख रहा है एक आश्रम है, चारों ओर हरियाली है, वृक्ष फल फूल है, आश्रम के बाहर मुनि लदे यज्ञ कर रहे हैं, पशु पक्षी आश्रम में स्वतंत्रता से विचरण कर रहे हैं। देखिए आप, हिरण है, पक्षी है, शेर है, ये सब आश्रम में स्वतंत्रता से विचरण कर रहे हैं। शांत और सुरम्य वातावरण में किसी को किसी प्रकार की हिंसा, अब या हिरण भी है या शेर भी है, तो ऑब्जर्व करेंगे कि बहुत बिना डर के वो आराम से घूम रहे हैं। तो इस तरह से हमारा ये चित्र वर्णन है। बहुत सिंपल से लाइनें हैं। अब एक उदाहरण और देख लेते हैं कि बारिश का मौसम है, बारिश हो रही है, बच्चे खेल रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, एक बच्चा छाता लेके आनंद ले रहा है, छत के ऊपर से भी लोग आनंद ले रहे हैं, खिड़की खोलकर भी आनंद ले रहे हैं, कोई नाव चला रहा है, कोई डांस कर रहा है। ये हमारा ऑब्जर्वेशन है। तो हम इसमें लिखेंगे यह चित्र एक वर्षा ऋतु का चित्र है, आकाश में बादल घुमड़ रहे हैं, वर्षा आने पर बूढ़े जवान बच्चे सब आनंद ले रहे हैं, सारी प्रकृति खुशी से झूम रही है, बच्चे वर्षा के जल में नाव चला रहे हैं, चारों ओर हर्षोल्लास का वातावरण है, जिस तरह से दिख रहा है छतों पे लोग चढ़े हुए हैं, तो सभी खुशी से आनंदित हो रहे हैं। पांच या तीन लाइनें हम लिखें, वैसे पांच लिखना ज्यादा अच्छा है, लेकिन आजकल नए पैटर्न से तीन लाइन भी सफिशिएंट है, क्योंकि थ्री मार्क्स का होता है, एक लाइन एक नंबर की होती है। तो इस तरह से हमारा ये चित्र वर्णन है। हमें इस तरह से हमारा ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। हमें पहले शांत मन से इनको देखना चाहिए क्या-क्या हमें दिख रहा है और हम क्या-क्या लाइनें बना सकते हैं। ज़्यादा कठिन लाइनें, ज़्यादा डिटेल नहीं लिखनी है और छोटी-छोटी लाइनें सिंपल लिखनी है, ताकि पढ़ने वाले को भी समझ में आए और हमारा काम भी आसान हो जाए और उसका भी हो जाए। ठीक है, तो इस तरह से ये चित्र वर्णन का टॉपिक हमारा यहीं कंप्लीट होता है। Thank you so much.